Chapter number seven algorithm design and problem solving और साथ में चैप्टर नंबर एट जिसमें हमने programming कॉन्सेप्ट्स हैं अरेज हैं फाइल हैंडलिंग है, इन टॉपिक्स को कवर अप करना है, ठीक है? और चैप्टर नंबर फोर हम लोगों ने रिसेंटली क्लोज किया था और फाइव और सिक्स मैंने आपसे शेयर कर चुका हूँ। अच्छा इसमें हम आईडीईज की बात कर रहे थे integrated development environment integrated development environment आपको वे देता है कि आप अपना सोर्स कोड प्रोड्यूस करो सॉफ्टवेयर बनाओ इंस्ट्रक्शन टाइप करो सिलेक्टिंग एनी लैंग्वेज और उसमें कोडिंग करो। एक आईडीज जो होते हैं उसमें ये फीचर्स होती हैं जो मैंने आपसे डिस्कस कर ली थी। आज ये हम इसको प्रैक्टिकली देखेंगे भी। तो कोई भी हाई लेवल लैंग्वेज हो वो हम क्यों चूज़ करते हैं? क्योंकि उसको रीड एंड अंडरस्टैंड करना आसान, शॉर्टर टाइम लगता है, डिबगिंग आप डेवलपमेंट स्टेज में हो जाती है, मेंटेनेंस आसान होती है। तो इसमें आईडीज़ की कुछ फीचर्स आज हम एक्सप्लोर करेंगे। और ये हमने चैप्टर सारा कर लिया था। और जब आईडीज़ होता है तो उसमें कंपाइलर आपके पास अवेलेबल होता है जो आपकी सोर्स कोड को कंपाइल करता है और फिर उसको मशीन कोड में कन्वर्ट करता है जो आप मशीन के ऊपर एग्जीक्यूट करते हो, ठीक है। तो ये ये सारा चैप्टर हम लोगों ने क्लोज किया था और आईडीज़ की डिटेल है ये कुछ। आज हम ये एक्सपेरिमेंट करेंगे, आज हम आईडी को इंस्टॉल करेंगे। आईडी का नाम है Pycharm और कोडिंग स्टार्ट करेंगे आज। Pycharm को इंस्टॉल करना पहले आईडीई में, जब तक आपका ग्राउंड नहीं होगा, प्लेटफॉर्म नहीं होगा, आपने उस लैंग्वेज को इंस्टॉल नहीं करना, ठीक है। दो अलग अलग चीज़ें हैं, एक आईडी को इंस्टॉल करना, आईडी का नाम है Pycharm, और उसके बाद फिर लैंग्वेज जिसमें आपने वर्क करना है, कोडिंग करनी है, सोर्स कोड लिखना है, जो कि वेरी सिंपल आपका जो नेटिव लैंग्वेज है इंग्लिश के साथ मैच करता है। इसकी अपनी कुछ कमांड्स होती हैं, कुछ इसका सिंटेक्स होता है, कुछ इसके कीवर्ड्स होते हैं, तो उनको आपने अकॉर्डिंग टू योर नीड जो आप सॉफ्टवेयर के अंदर फुलफिल कर रहे हो, उसको रीच कर रहे हो, टारगेट को अचीव कर रहे हो, तो उसमें Python को इंस्टॉल करेंगे। और ये एक आईडीज़ की ये फीचर्स होती हैं, इसमें कोड एडिटर होता है, ट्रांसलेटर होता है, आपको एनवायरनमेंट डीबगिंग का देता है, डायग्नोज करना आसान होता है, ऑटो कंप्लीशन, ऑटो करेक्शन हो जाती है, ऑटो डॉक्यूमेंटर और प्रिटी प्रिंटिंग। ये कुछ फीचर्स आम तौर पे आईडीज़ की होती हैं। और आईडीज़ हमें जो आज हमने लैंग्वेज सेलेक्ट की है, जो चैप्टर एट के साथ मैं आपको कनेक्ट करने वाला हूँ, तो इसके फ़ौरन बाद हम चैप्टर एट को मैं आपको आज थोड़ा सा इसके बारे में बताऊंगा। लेकिन आईडीज़ पहले हम जो कि आपको फैसिलिटेट करता है, कोड एडिटर देता है, very famous IDE Microsoft Visual Studio भी है। अगर आप मज़ीद आईडीज़ को एक्सप्लोर करना चाहो तो गूगल कर लेना, ये सारे आईडीज़ फेमस आईडीज़। और Python से रेलेवेंट देख लेते हैं क्योंकि हमने ये लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। तो इसमें आपको लिस्ट में स्टूडेंट्स ये आईडीज़ सारे के सारे आपको दिख रहे हैं, इसमें ये आपको Pycharm भी दिख रहा होगा।
तो आज हम सबसे पहले Pycharm को इंस्टॉल करते हैं और फिर Python को इंस्टॉल करते हैं। स्टेप बाय स्टेप देख लो, क्योंकि ये स्टूडेंट्स मुझसे पूछते हैं, A-level के भी पूछते हैं, O-Level तो पूछते ही हैं कि A-level भी पूछते हैं, सर इसका मेथड क्या होता है, किस तरह इंस्टॉलेशन करते हैं आईडीज़ की, और आईडीज़ की इंस्टॉलेशन के बाद हम Python को किस तरह जो है वो सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करेंगे और उसके अंदर किस तरह कोडिंग करेंगे। आज वेलकम और यहाँ एक इसका हेलो वर्ल्ड का एक छोटा सा सॉफ्टवेयर बनाते हैं जिसमें आपको जस्ट मैसेज आएगा हेलो वर्ल्ड। अब प्रोग्रामर्स के लिए आमतौर पे फर्स्ट प्रोग्राम हम यही लिखते हैं कोडिंग के साथ। अच्छा, सबसे पहले तो हमने ये देखा कि ये सारे इटली, थोनी, एटम, Pycharm, स्पाइडर, पाईडेव, ये सारे के सारे आईडीज़ हैं, बहुत फेमस फेमस भी हैं। इसमें विजुअल स्टूडियो भी है। विजुअल स्टूडियो एक ऐसा आपका आईडी है और जो Python हो, वीबी हो, जावा हो, सी हो, शार्प हो, कोई भी लैंग्वेज हो, इसमें ये बड़ा ज़बरदस्त किस्म का एक आईडी है जो आपको फैसिलिटी देता है, तमाम लैंग्वेजेस के अंदर कोडिंग करना आसान हो जाता है। लेकिन अभी फ़िलहाल हमें विजुअल स्टूडियो नहीं रिक्वायर्ड, हमें रिक्वायर्ड है Pycharm। तो Pycharm को इंस्टॉल करने का मेथड गूगल कर लो। आज आपका स्टेप नंबर वन है प्रोग्रामर की, आपने फील्ड में एंटर हो रहे हो, आप इस लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करना चाह रहे हो Python को, तो Pycharm, just you need to type Pycharm download. ये स्टेप बाय स्टेप आप देख लो, ठीक है। ये आपको नीड होगा A-level में भी, और आज के बाद अगर आपने अपनी डिवाइस के ऊपर इसको इंस्टॉल करना है, Python को रन करना है, you need a I D E. I D E ये Python के लिए बेस्ट वन है, ठीक है। और ये इसमें latest version of PyCharm for Windows as well as Mac operating system and Linux, ये तीनों अवेलेबल हैं। Just you need to go, this website name is JetBrains, ठीक है। ये फर्स्ट वाला लिंक आएगा, इस पर आपने क्लिक कर देना है। इसमें अगर आप प्रोफेशनल हो, आप बाय करना चाह रहे हो, हाँ इसकी फीचर्स थोड़ी सी ज़्यादा होती हैं। जब आप प्रोफेशनल लाइफ में जाओगे तो ये भी आप थर्टी डेज़ का ट्रायल वर्जन है, इसको डाउनलोड कर सकते कि आफ्टर थर्टी डेज़ ये एक्सपायर हो जाएगा। और ये आमतौर पे हम यूज़ करते हैं Python ID for data science. आजकल के दौर में बहुत फेमस टर्म है डेटा साइंसेज, जिसमें बिग डाटा को आप प्रोसेस करना हो, आप किसी बिग मार्ट में हो, अमेज़ॉन की वेबसाइट पे हो या किसी भी बिजनेस में हो जहाँ बिग डाटा और बिग डाटा पे प्रोसेस करना है, एनालिसिस करना और रिपोर्ट्स जनरेट करना, डिसीजन मेकिंग करना, डेटा साइंसेज। और दूसरा इसमें वेबसाइट डेवलपमेंट के लिए भी ये आप Python को यूज़ करते हो। कोई साइंटिफिक सोल्यूशन देना हो, स्टैटिकल देना हो, फाइनेंस का देना हो या न्यूमेरिकल कोई मैथमेटिकल सोल्यूशन देना हो, तो Python is the right choice. और क्लाउड के ऊपर अगर आप काम कर रहे हो तो क्लाउड के ऊपर जो प्रोग्रामर्स हैं उसमें भी Python जो है वो चूँकि लिनक्स के लिए भी अवेलेबल है, मैक के लिए भी अवेलेबल है, विंडोज़ जो आजकल हम यूज़ कर रहे हैं उसके लिए अवेलेबल। ये थर्टी डेज़ का ट्रायल वर्जन है फॉर योर प्रोफेशनल्स, ठीक है, प्रोफेशनल्स के लिए। लेकिन for beginners if you want to use फ्री वर्जन, तो ये आपके पास कम्युनिटी एडिशन मौजूद होता है। कम्युनिटी एडिशन जो कि ये आपको डाउनलोड यहाँ से हो जाएगा, आपने क्लिक करना है। ये आपका फ्री है, ओपन सोर्स है। ओपन सोर्स का मतलब होता है कि आपके पास ये अवेलेबल होगा फ्री ऑफ कॉस्ट, आप इसे डाउनलोड करके अपना जो टारगेट है अपनी कोडिंग कर सकते हो। तो डाउनलोड पे आपने क्लिक कर देना है स्टूडेंट्स, और डाउनलोड शुरू हो गया है। ये इसने आपको थैंक यू कर दिया, डाउनलोड स्टार्ट हो गया। तो मैं हम टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैंने ऑलरेडी कुछ फ्यू मिनट्स पहले मैंने डाउनलोड कर लिया था ताकि टाइम हमारा ज़्यादा ना वेस्ट हो उसमें। तो डाउनलोड के फोल्डर में आप चले जाओ एक्सप्लोरर में, और ये देखो डाउनलोड के फोल्डर में ये मैंने यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है, ठीक। ये डाउनलोड यहाँ से आपने कर लेना है, ठीक है। तो आफ्टर फ्यू मिनट्स ये डाउनलोड होके कुछ इस फॉर्म में आ जाएगा, Pycharm कम्युनिटी 2024.1.exe। अभी क्या इंस्टॉल है आप चेक कर सकते हो, मैं आपको पहले चेक करवा दूं। कंट्रोल पैनल, कंट्रोल पैनल आपको पता है विंडोज़ की ऐप होती है। यहाँ पे जाके यहाँ से आप आइकन्स में आ जाइएगा, कैटेगरी ये सिंपल वर्जन दिखाता है वेरी फ्यू ऑप्शंस के साथ। तो यहाँ से आपने इस लार्ज आइकन पे क्लिक करना है और ये प्रोग्राम एंड फीचर की ऑप्शन होती है साइट पे, इस पर आपने क्लिक करना है। ये लिस्ट में देखो वो तमाम सॉफ्टवेयर्स जो आपके डिवाइस के ऊपर इंस्टॉल्ड हैं। इसमें पी की लिस्ट में देखो यहाँ करके Python होना चाहिए था, तो Python इसका मतलब इंस्टॉल नहीं है। तो Python को इंस्टॉल करने का मेथड आपको बताने लगा हूँ। आफ्टर डाउनलोडिंग, और ये आपके पास फ्यू मिनट्स लगेंगे, ये डिपेंड करते हैं इंटरनेट स्पीड के ऊपर, आपने जो लाइन परचेज कर रखी है इंटरनेट के लिए, तो ये डिपेंड करता है उस पर। 455 एम बी का ये सॉफ्टवेयर है। फ्यू मिनट्स पहले मैंने आज की डेट में इसको डाउनलोड किया है, और अब आपने डाउनलोड आपको हो सकता है पाँच मिनट लगें, दस मिनट लगें, पंद्रह मिनट लगें, ठीक है। इसको आपने इस तरह डाउनलोड कर लीजिएगा जेट ब्रेन्स वेबसाइट से। अगला स्टेप, इसको आपने राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर दीजिए। स्क्रीन के ऊपर मैसेज आएगा, do you want to allow this app to make changes to your device? Yes. ये इसका विजर्ड प्ले होगा, यू नीड टू नेक्स्ट। अच्छा, इसका destination folder by default program files के अंदर JetBrains PyCharm community edition 2024 ये होता है, और इसमें स्पेस रिक्वायर्ड होती है 1.7 और अवेलेबल मेरे पास इतनी इस वक्त है, तो मोर है 1.7 जस्ट यू नीड। और अगर आप किसी और ड्राइव के ऊपर इंस्टॉल करना चाहो तो ब्राउज कर लीजिएगा, फिलहाल हमें ज़रूरत नहीं है, डिफ़ॉल्ट जो लोकेशन है डेस्टिनेशन की यही रहने दो आप, ठीक है। ये आपको ऊपर बता भी रहा है, ये इंस्टॉल करेगा PyCharm community edition in the following folder. To install different folder you can click on browse and select another folder, ठीक है। नेक्स्ट, यहाँ पे आपने इसकी एसोसिएशन सिर्फ बता दीजिएगा, बाकी ऑप्शंस अगर आप ऑन करना चाहो कर दीजिएगा, या आपको डेस्कटॉप के ऊपर इसका Pycharm का कम्युनिटी एडिशन का शॉर्टकट क्रिएट कर देगा। बाकी कॉन्टेक्स्ट मेन्यू अपडेट करना है, बिन फोल्डर पाथ के लिए इसमें रीस्टार्ट रिक्वायर्ड होगा, फिलहाल मुझे ज़रूरत नहीं है, तो just you need to click first and last this one. Association, चूँकि आपको Python को चलाना है तो Python की एक्सटेंशन होती है डॉट पाई, पी वाई, ठीक है, Python, ये क्लिक कर दीजिएगा। ये अगर करना है कर दो आप। ये डेस्कटॉप के ऊपर एक शॉर्टकट Pycharm, क्योंकि आपने Pycharm को पहले लोड करना होगा, उसके अंदर Python आपकी लैंग्वेज को आप प्ले करोगे। नेक्स्ट, ये आपको जो है मेन्यू के अंदर जो स्टार्ट मेन्यू है उसमें जेटब्रेन्स का फोल्डर बन जाएगा। You can also use this, यहाँ पे आपको दिखाई देगा जेटब्रेन्स का फोल्डर, उसमें आपको आप Pycharm का वहाँ पे आपको प्रेजेंस नज़र आएगी। तो ये जेटब्रेन्स ही रहने दो या अपना नाम देना चाहो वो भी दे सकते हो। तो डिफ़ॉल्ट जो है इसमें हम इसी को रहने देते हैं, इंस्टॉल। ये इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो गई है। ये वो स्टेप्स हैं जो O-Level स्टूडेंट्स और ए लेवल्स की बहुत सारी क्यूरीज होती हैं, मेरे से वो करते हैं कि सर इंस्टॉलेशन का तरीका बता दें। तो इंस्टॉलेशन में पहले आईडी आपको इंस्टॉल करना है, याद रखिएगा पहले आईडी इंस्टॉल करना है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप आपने जो करना है स्टूडेंट्स वो लैंग्वेज, जिस लैंग्वेज को लाजिमत है जो इसके साथ कनेक्टेड और जो इसकी जो कंपेटेबिलिटी वाइज जो सूट करता है Python को, वो Pycharm सूट करता है। तो आपने अब अगला स्टेप ये करना है कि यहीं पे जाके जस्ट यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा Python. पहले Pycharm हो गया, अब Python को Python डाउनलोड। उसकी वेबसाइट थी आईडीई के लिए, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट की वेबसाइट थी, जो कि प्लेटफॉर्म के तौर पे यूज़ होगा इस लैंग्वेज को अगर आपने यूज़ करना है। तो इसके जो राइट आपका जो यूआरएल है या वेबसाइट है वो Python डॉट ओ आर जी होती है। ये आपके पास फर्स्ट लिंक आ जाएगा, जैसे आपने सर्च में ये क्यूरी करा तो ये आपके पास आ गया, इस पर क्लिक कर दीजिएगा और इसको पहले डाउनलोड करना है। अब डाउनलोड करने के लिए ये सबसे टॉप के ऊपर आपको ये येलो के अंदर ये लेबल आपको नजर आ रहा है, looking for Python with different OS, और या विंडोज़ के लिए, लिनक्स के लिए, मैक के लिए या किसी और ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए। तो हमें विंडोज़ के लिए चाहिए। यहाँ पे क्लिक कर दो या ये यहाँ से आ जाओ डायरेक्ट डाउनलोड, ठीक है। ज़रूरत नहीं है आपको विंडोज़ पे क्लिक करने की, आप ऊपर लिंक नज़र आ रहा है आपको अबाउट के साथ, यहीं पे आ जाइएगा। और इसके बराबर में ये ग्रे शेड में बटन बना हुआ है, Python का लेटेस्ट वर्जन है।
लेकिन ये याद रखना विंडोज़ सेवन के लिए या उससे अर्लियर वर्जन जो है विंडोज़ एक्सपी होता था, विस्टा होता था, 95 होता था, 98 होता था, उनके लिए ये कंपैटिबिलिटी इशू आएगा। तो ये आपने उसके लिए ये ये लेटेस्ट वर्जन है, इससे प्रीवियस बेशुमार वर्जन आपको नज़र आएंगे। लेटेस्ट है 3.12.2, हो सकता है फ्यू डेज़ के बाद यहाँ पे नया वर्जन इसका आ जाए, तो कोई मसला नहीं। तो आपके पास मिनिमम मिनिमम इसके लिए विंडोज़ 10 चाहिए, ठीक है, विंडोज़ 11 हो जाए, विंडोज़ 10 हो जाए, और अगर उससे पुराना आपके पास इंस्टॉल है ऑपरेटिंग सिस्टम तो फिर ये आपने इसको लिस्ट में से यहाँ से देख लेना है। ये देखो जो अर्ली वर्जन्स हैं उनका भी यहाँ पे 64 बिट ये आपको यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। ये काफ़ी सारे इसके एडिशंस आए हुए हैं, ये आप पे डिपेंड करता है डिवाइस के ऊपर ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है। अभी हमें इसमें जाने की ज़रूरत नहीं है, ये डिटेल मैंने बता दी है। डाउनलोड में चले जाइएगा, ये जस्ट इस पर क्लिक कर दीजिएगा। अच्छा, इस पर क्लिक करने से भी आपका सॉफ्टवेयर डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। इसमें भी फ्यू मिनट्स लगेंगे। ये देख रहे हो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे इंस्टॉलेशन लगाई हुई है, Pycharm की हो रही है जिसका रिजल्ट ये आएगा, Python की लगाई है जिसका रिजल्ट ये आएगा, ठीक है। ये दोनों मैंने पहले ही इंस्टॉल इसलिए कर लिए थे कि उसमें पाँच दस मिनट पंद्रह मिनट लग सकते हैं। ये तकरीबन इसका साइज जो है 25.4 है। इसको अभी आपने नहीं रन करना है जब तक आपका ये देखो ये कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब ये कंप्लीट हो चुका है, फिनिश कर दो। ये जब फिनिश कर दो तो उसके बाद आपने ये Python का जो डाउनलोड किया है इसको आपने राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर दीजिएगा। तो और इसके में भी वही आएगा कि आपसे वो परमिशन मांगेगा कि आपने डिवाइस में इंस्टॉल करना है, आपने कह देना यस। पहले से भी मैंने चूंकि इंस्टॉल किया हुआ है तो मुझे पूछ रहा है अनइंस्टॉल कर दूं, मॉडिफाई कर दूं या रिपेयर कर दूं, ठीक है। ये ऑलरेडी मैंने इंस्टॉल किया हुआ है तो मुझे ये अब नहीं रिक्वायर्ड। आप अगर इसको फर्स्ट टाइम देखोगे तो वहाँ पे आपसे पूछेगा कि कस्टमाइज़ करना है और या आपने फुल वर्जन, तो आपने उसका जो कस्टमाइज़ करना, कस्टमाइज़ आप ना कीजिएगा, उसका फुल वर्जन आप दे दीजिएगा। तो ये आप फ़िलहाल मैं इसको रिपेयर कर देता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने फ्यू मिनट्स पहले ये इंस्टॉल कर लिया था, ठीक है। तो आपको ऑप्शन नंबर वन पे आपने क्लिक कर देना है, कस्टमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये इंस्टॉलेशन होगी और आफ्टर फ्यू सेकंड्स ये आपका कंप्लीट हो चुका। ये आपने ये है वो जिस तरह आप A-Level के स्टूडेंट्स बहुत सारे रिसेंट टाइम पे क्यूरीज मुझे दी कि सर इंस्टॉलेशन नहीं हो रहा, प्रॉब्लम्स हो रही हैं, सर ये किस तरह करते हैं, पहले क्या करते हैं, बाद में क्या करते हैं, तो वो मैंने आपको आज स्टेप बाय स्टेप इसकी रिकॉर्डिंग भी मैं इंशाल्लाह अपलोड कर दूंगा। तो आप लोगों ने पहले Pycharm को डाउनलोड करने की एग्जैक्ट वेबसाइट पे जाना है, डाउनलोड करना है, रन करना है। जब वो कंप्लीट हो जाए उसके बाद आपने इसका जो है Python की download O R G Python dot O R G से डाउनलोड कर लीजिएगा सॉफ्टवेयर, और उसके विंडोज़ की कंपैटिबिलिटी वाइज आप यहाँ जो आपका करंट ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके हिसाब से वो करने के बाद फिर आपने यहाँ पे Python को इंस्टॉल करना है, Python फॉर विंडोज़। ये इंस्टॉलेशन ऑलमोस्ट कंप्लीट होने जा रही है, तो जब तक ये होता है आपको मैं यहाँ पे अब ये सारा एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। प्रिटी प्रिंटिंग क्या होती है, वेरिएबल क्या होता है, किस तरह उसकी असाइनमेंट होती है, वैल्यू स्ट्रिंग क्या होता है, उसको किस तरह असाइन करते हो, अगर कोई एरर आती है कोडिंग में प्रॉब्लम आती है तो उसको ठीक कैसे करना है, सजेशन विंडो कैसे आएगी, ठीक है, एरर लिस्ट कैसे आएगी, उसको किस तरह आइडेंटिफाई करोगे, उसके बाद उसको किस तरह आपने यहाँ पे करना है, और उसके बाद जो ऑटो कंप्लीशन या प्रिटी प्रिंटिंग ऑटो डॉक्यूमेंटर की फैसिलिटी या फीचर जो आपको कोई भी आईडी प्रोवाइड करता है वो क्या होती है, ठीक है, कलर्स की किस तरह उसको डिफरेंट कलर्स में विजिबिलिटी शो करता है, ईच एंड एवरीथिंग। और उसके फ़ौरन बाद हम आपको जो इसका रिस्पेक्टिव चैप्टर है उसके ऊपर लेके जाने लगा हूँ। उम्मीद है यहाँ तक आपको समझ आ गई है, ठीक है। फोर्थ के बाद हम फ़ौरन से पहले, चूँकि फोर्थ हमने क्लोज कर दिया, फोर्थ की हमने ज़रूरत इसलिए पड़ी कि उसमें से हमें आईडी या programming languages, high level, low level, translator, interpreter, assembler, वो हमने मालूम कर लिया, आईडी की फीचर्स भी देख ली, और उसके बाद हम फ़ौरन से पहले चैप्टर नंबर एट पे चले जाएंगे। ये है जी चैप्टर एट, उम्मीद है यहाँ तक ओके है, ठीक है। अब आपने कनेक्ट रहना है और इसको ज़रा आज अच्छे तरीके से आपने सीख लेना है। चैप्टर नंबर सेवन और एट हम पैरेलल लेके चल रहे हैं, ठीक है। फोर को मैंने क्लोज करने के बाद डायरेक्टली प्रैक्टिकल एक्सपोजर देने के लिए चैप्टर नंबर एट पे आ गया। In this chapter you will learn about programming concepts. लाजमी बात है, you want to store values, और स्टोर जो करना है प्रोग्राम के अंदर वो वैल्यू क्या चेंज हो या आप करना चाह रहे हो तो उसे वेरिएबल बोलते हैं। और ऐसा आप आइडेंटिटी आइडेंटिफायर जो आप क्या होल्ड करें मेमोरी में एक लोकेशन को नेम से, लेकिन वो वैल्यू चेंज नहीं करवानी। जैसे आपने देखा होगा पाई की वैल्यू 22 बाई सेवन या 3.14, उनको हम as a constant pi as a constant, ठीक है। इसका मतलब है तमाम ऐसे आइडेंटिफायर्स मेमोरी में जो लोकेट होते हैं with specific name, meaningful name, अगर वो उसमें चेंजेस आपको नहीं करनी throughout the life of that code और प्रोग्राम और software, then it is called constant. और जिसमें चेंजेस रिक्वायर्ड होती हैं, वेरी करती है वैल्यूज, उसे वेरिएबल बोलते हैं। और अगर आपका सॉफ्टवेयर कोई बना है तो उसमें कुछ इनपुट्स होगा, like you want to add two number, input first number, input second number, and uh, after inputting those values you want to calculate first number plus second number and store in third answer is another variable, और उसमें उसको दिखाना है, स्क्रीन पे शो करना है आउटपुट।
सीक्वेंस इसमें बड़ा मैटर करता है, ठीक है। कोई भी सॉफ्टवेयर लिखोगे, सीक्वेंस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जो पहले काम करना वो पहले ही होगा, जो दूसरे नंबर पे दूसरे नंबर पे होगा। अगर आपने दो इनपुट्स करने तो पहले इनपुट्स ही होंगे ना, ये तो नहीं होगा कैलकुलेशन पहले कर लोगे, इनपुट है ही कोई नहीं। तो इनपुट आपने करना है, कोई वैल्यूज असाइन करनी है, तो you need those first step, two steps before you have to process those values और कैलकुलेट दोज वैल्यूज। और जहाँ कहीं आपको कोई डिसीजन मेकिंग करनी हो, इफ या केस स्ट्रक्चर यूज करना हो, तो सिलेक्शन स्टेटमेंट्स होती हैं। If if this value is greater than this then do this, otherwise second option alternate. और अगर आपने कोई स्टेप्स परफॉर्म करना है, if you want to print one to hundred, if you want to print I from one to hundred, तो आपको एक स्टेप है या दो स्टेप्स हैं, उसको आपने बार बार रन करना है। You need iteration और you can also say looping. Looping के कौन कौन से यहाँ पे हमारे पास स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं वो मैं आपको बताऊंगा। रिपीट अंटिल के साथ है, सूडो कोड में बता रहा हूँ, ठीक है। Python में फॉर का लूप होता है, वाइल का लूप होता है। सूडो कोड में हम रिपीट अंटिल कहते हैं, जहाँ पे आप कंडीशन के बेस के ऊपर वो रेपिटेशन करता है। एक फॉर का लूप होता है जिसमें fix number of time repetition करता है, और एक वाइल जिसमें कंडीशन की बेस के ऊपर वो स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करता है, जो कंडीशन के अंदर आपकी जो फुलफिल करने पे, उसको सेटिस्फाइड करने पे। और अगर if you need to calculate total, total मतलब मैं कहता हूँ एक से लेके हंड्रेड है नंबर्स, ठीक है। At the end of this series you want to make total, उनका टोटल भी करना है। कोई सब्जेक्ट्स हैं उनका टोटल करना है, कोई सैलरी है उसका टोटल करना है विद अदर आपके अलाउंसेस वगैरह। और अगर आपने कोई लूप लगाया है तो उसको काउंटिंग करनी पड़ती है। ये फर्स्ट टाइम हो गया, सेकंड टाइम हो गया, थर्ड टाइम हो गया, लाजमी बात है एक स्टेज पे उसको आपके जो है वो ब्रेक भी करना है लूप को। काउंट करोगे तो काउंटर लगेगा, काउंट लगेगा, तो वो काउंटिंग कैसे होती है। फिर आपने अगर कोई स्ट्रिंग है, कोई टेक्स्ट है, कोई स्ट्रिंग है, फर्स्ट नेम है, सेकंड नेम है, इन दोनों को कॉन्कैटिनेट करना है, ज्वाइन करना है, ठीक है। कोई स्ट्रिंग है उसका आप लेफ्ट साइड से तीन करेक्टर्स आपने पिक करने हैं। अली अहमद है, लेफ्ट से अली को आपने रिटर्न करवाना है। अली अहमद में राइट से आपने छह कैरेक्टर अहमद को right, left, mid, length of string, ये स्ट्रिंग हैंडलिंग एंड मैनिपुलेशन होगी। फिर you need to calculate, you want to make some kind of calculation, addition, subtraction, multiplication, division, modulus वगैरह वगैरह। You want to compare something, this value is greater than, this value is equal to, less than, less than equal to, greater than equal to.
मोर देन वन कंडीशन, कि first condition if A is greater than B and B is less than C and और ये बूलियन में होता है। ये यहाँ पे आपको सारी के सारे आपको इंशाल्लाह एक्सपोजर मिलेगा। और जब कभी आप कोई पीस ऑफ कोड को आपने एक सॉफ्टवेयर बनाने गए, ठीक है, एक पार्ट में आपने एडिशन करनी है, उसका एक प्रोसीजर लिख दो या फंक्शन बना लो। प्रोसीजर और फंक्शन में फ़र्क क्या होता है वो मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। तो दो वैल्यूज़ आपने पास ऑन करनी जिसे पैरामीटर बोलते हैं, और उनका रिटर्न क्या होगा, एडिशन प्लस के साथ third parameter, minus third parameter, subtraction, division, multiplication, दो नंबर्स के साथ पैरामीटर पास करके रिटर्न क्या करना है, फंक्शन। वेरिएबल लोकल भी होते हैं और ग्लोबल भी होते हैं। फिर कुछ ऐसे फंक्शंस, ऐसे मॉड्यूल्स, ऐसी रूटीन्स लिखते हो, लाइब्रेरी जिसकी बनती है। एक सॉफ्टवेयर आप बनाते हो किसी यूनिवर्सिटी का, और उसमें जो कोडिंग की जाती है, मॉड्यूल लिखा जाता है, प्रोसीजर लिखा जाता है, सेम उसी मॉड्यूल की ज़रूरत किसी और प्रोजेक्ट में पड़ गई, तो इसे बोलते हैं लाइब्रेरी को कॉल करना, रीयूज़ करने के लिए, ताकि टाइम वेस्ट ना हो। बार बार एक आपने आज कोई 500 लाइनों का कोड लिखा हुआ है, आपको ज़रूरत पड़ती है, बार बार ज़रूरत पड़ती है। जिस तरह लाइब्रेरी का आप समझ लो, आपकी बुक लाइब्रेरी सिस्टम होता है, किसी यूनिवर्सिटी, स्कूल, कॉलेज में हो तो आपको वो कोड जो बड़ी मेहनत से बनाया जाता है, टेस्ट करने के बाद उसको इम्प्लीमेंट किया जाता है, तो उसकी लाइब्रेरी आप बना सकते हो, फिर उसको डिफरेंट प्रोजेक्ट में यूज़ भी कर सकते हो विद माइनर चेंजेस। फिर ये आपके पास uh, किस तरह क्रिएट करते हैं, मेंटेनेबल कैसे होते हैं प्रोग्राम्स। फिर एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे दिया जाएगा लास्ट टू पार्ट्स में, एक अरेज का कॉन्सेप्ट होगा, ठीक है, वन डी एंड टू डी इंशाल्लाह आपको बताऊंगा with indexes. If you want to read and write something in array क्या होता है इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे विद इसका demo program. File handling, read करना है फाइल को, if you want to store some values for future use, आपको पता है आप अपना डॉक्यूमेंट सेव करते हो, फाइल सेव करते हो, क्यों करते हो? ताकि उसे फ्यूचर में यूज़ कर सको। तो जब आप फाइल को हैंडलिंग कैसे करते हैं, सबसे पहले फाइल को ओपन करना पड़ता है, उसमें you want to write something, करने के बाद लाने होता है उसको आपने क्लोज भी करना है, अगले दिन आके आपने उसको ओपन करना है रीड करने के लिए, ठीक है, रीड करना हो राइट करना हो, दोनों सूरतों में ओपन करना पड़ता है, क्लोज करना पड़ता है। ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी कि Python में या किसी भी लैंग्वेज में आप अपनी टेक्स्ट फाइल को किस तरह ओपन करते हो, रीड करते हो, राइट करते हो, रिट्रीव करते हो, क्लोज करते हो। This is all about this chapter. ये मैंने बेसिक सा ओवरव्यू आपको स्टूडेंट्स दे दिया।
और इन द मीन टाइम ये चेक करो, योर सॉफ्टवेयर इज डन। ये जी वो वे जिससे आज के बाद आपने किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है कि how to install, ठीक है, how to install Python. Python से पहले आईडी वो आपने इंस्टॉल कर लेनी है। और मैं उम्मीद करता हूँ मेरे O-Level A-Level के स्टूडेंट्स जो आ, इस वीडियो को देखेंगे उसके बाद उनको ज़रूरत नहीं पड़ेगी किसी से पूछने की। तो आपने पहले Pycharm को इंस्टॉल करना है, कंप्लीट करने के बाद फिर Python को इंस्टॉल करना है। दोनों की वेबसाइट अपनी अपनी होती हैं, वो मैंने आपको बता दी है। और ये आपको इस चैप्टर में क्या आपकी स्किल्स डेवलप की जाएंगी, this will enable you to develop your computational thinking. इसका बेसिकली ऑब्जेक्टिव क्या होता है पेपर टू में, फर्स्ट टू चैप्टर्स का, सेवन एंड एट की बात कर रहा हूँ। कंप्यूट, जिस तरह एक कंप्यूटर कंप्यूट करता है, ठीक है, कैलकुलेट करता है, प्रोसेस करता है, तो इसी तरह आपको हम मेंटली तौर पे प्रिपेयर करते हैं कि if you want to solve some kind of problem और सम काइंड ऑफ एल्गोरिदम, किस तरह राइट किया जाता है, एल्गोरिदम राइटिंग कैसे होती है, प्रॉब्लम का सोल्यूशन जिसे बोलते हैं, ठीक है, और उसमें वो काम या टास्क जो आपको रिक्वायर्ड होता है कैसे आप उसको फुलफिल करते हो, writing few lines of code. और this will show to put your computational thinking to the ultimate test by writing computer programs to perform task. इसके चैप्टर के बाद आपको काफ़ी हद तक बेसिक आइडिया हो जाएगा कि किस तरह आप लोगों ने राइट करना है कोड को, ठीक है। और so far you have tested your algorithm by dry running. अब ये जो है ड्राई रनिंग का कॉन्सेप्ट है, ये चैप्टर नंबर सेवन जिसमें ट्रेस टेबल बनेगा, आपको डाटा दिया जाएगा, you want to put those values in flow chart और pseudo code and prepare your trace table. ये आपको सारे का सारा अभी हमें ये हमें इसको एड्रेस करना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको ये बता दिया गया है चैप्टर नंबर फोर में कि how to write your code in high level और low level language, then you need to translate and then run. तीन स्टेप्स में आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है। First you need to type your code, second you need to translate it, and finally you can execute, ठीक है। और इसमें आपको बताया जाएगा इन दिस चैप्टर, ये इंट्रोड्यूस करवाएगा आपको, programming कॉन्सेप्ट दिए जाएंगे प्रैक्टिकली हाई लेवल लैंग्वेज में आपको किस तरह वर्क करते हैं, और बिहाइंड द सीन जो programming language होती है, बट यू कैन ऑल्सो ये आपको कंजेशन देगा लर्निंग द सिंटेक्स। हर एक लैंग्वेज का अप्रोप्रिएट जो भी programming language है, हर किसी का अपना सिंटेक्स होता है। वीबी का अपना सिंटेक्स है, जावा का अपना है, Python का अपना है। There are many high level languages. तो आई जी सी एस ई के सिलेबस जो होता है इसमें हाई लेवल लैंग्वेजेस जो रिकमेंडेड हैं, first one is, here you can see, first one is Python, Second one is VB, third one is Java. आपने कोई एक लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, ठीक है, और यही रिक्वायर्ड होगा आपको same kind of action A level की कंप्यूटर साइंसेस में। तो आज आपकी बेस बनने जा रही है, कल को आप माशाल्लाह जब सब प्रमोट करोगे कंप्यूटर साइंस में, अगर आप फ्यूचर में काम करना चाह रहे हो तो आपको कनेक्ट होना पड़ेगा A-Level की बुक में। तो यहाँ पे आपको बता रहा है many programming languages need an interactive development environment, वैसे इंटीग्रेटेड हम बोलते हैं। तो IDE to write and run code, दो काम, राइट करना, रन करना। अभी आपको दिखाता हूँ। IDEs are free to download and use, जैसे आपने अभी देखा। और यहाँ पे आपको बता रहा है Python को कब यूज करते हैं, वीबी को कब यूज करते हैं, जावा के यूजर कौन-कौन होते हैं, जो डेवलपर्स होते हैं क्यों पसंद करते हैं Python को, बिकॉज ये जनरल पर्पस है। डिफरेंट काइंड ऑफ आप रोल्स के मुताबिक इसको फिट ऑन कर सकते हो। आप मैथमेटिकल सोल्यूशन देना हो, स्टैटिकल सोल्यूशन देना है, फाइनेंस का कोई प्रोजेक्ट है आपका, कोई वेबसाइट डेवलपमेंट है आपकी, ठीक है, तो आप ईच एंड एवरीथिंग क्लाउड के ऊपर आप कोडिंग करना चाह रहे हो, ओपन सोर्स होता ही है, that's why language open source है, फ्री है, फ्री टू डाउनलोड है, ठीक है, कोई चार्ज नहीं करता आपसे, ओपन सोर्स है programming. और ये प्रमोट करता है, इसी वजह से rapid programming development and readable code आपको प्रोड्यूस करता है। IDE use for the screenshot in the this chapter is IDLE. वैसे हम इसको नहीं यूज कर रहे, हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं Pycharm को। मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ये भी को दिखाया था आईडी में, तो एक आईडी IDLE भी होता है, ठीक है। आप Python के लिए रिकमेंडेड जो अदर देन Pycharm है वो ये वाला है। नंबर टू, विजुअल बेसिक के यूजर्स कौन से हैं? वो तमाम लोग जो programming करते हैं विंडोज़ के लिए, विंडोज़ ऐप्स बनाने के लिए, ठीक है। और विंडोज़ ऐप्स अगर आप बनाना चाह रहे हो, programming करना चाह रहे हो, Visual Basic is the right choice. और इसका आईडी का स्क्रीनशॉट लिया गया है, वो विजुअल स्टूडियो का लिया गया है थ्रू आउट दिस बुक और A-Level बुक्स। जावा ये कमर्शियल लैंग्वेज है, मैनी डेवलपर्स को पसंद है ये, और इसका जो स्क्रीनशॉट लिया गया वो ब्लू जे के नाम से आईडी है इसका रिस्पेक्टिव। इनको आप डाउनलोड कर सकती है, मिल जाते हैं इंटरनेट पे, फ्री हैं। और यहाँ पे आपको हेलो वर्ल्ड का प्रोग्राम हम बनाने लगे हैं। फर्स्ट कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर आपको ये शो भी कर रहा है। Very easy way to develop your code. ये इसकी, ये देखो, ये फाइल नेम है हेलो वर्ल्ड, और इसकी एक्सटेंशन डॉट पाई होती है, और इसका अपना मेन्यू, अपनी कमांड, और कमांड के अंदर जो मैसेज आपने फ्लोट करना है, प्रिंट करना है, वो ये इस तरह आएगा। और जब इसको आप एनवायरनमेंट में देखोगे, रन करोगे, आफ्टर एरर को एरर फ्री करने के बाद ये इस तरह आउटपुट आएगा। You want to check और you want to create first project in Python.
अभी मैं आपको करके दिखा दिस इज अ वे। सबसे पहला स्टेप, अगर आपने Pycharm इंस्टॉल हो गया है, you can check it, control panel again, control panel में चले जाओ। कंट्रोल पैनल में जाके हमें पता चला प्रोग्राम एंड फीचर में कि Pycharm क्या इंस्टॉल हो चुका है। You can see PyCharm is okay. ये है जी कम्युनिटी एडिशन, अभी आपने आज की डेट में इंस्टॉल किया है, ठीक है। जेटब्रेन्स इसका पब्लिशर है जो आप, जिसने आपको फैसिलिटी दी है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये आपके पास इंस्टॉल हो गया है। Okay, then run PyCharm app, this is a community edition. ये आपने इस तरह क्लिक करना है फर्स्ट टाइम, ये इसकी वेलकम स्क्रीन आ जाएगी। अच्छा स्टूडेंट, ये आपने मुझे दोबारा से ज्वाइन करना है, ठीक है। हम तकरीबन थर्टी मिनट्स का और सेशन करेंगे जिसमें मैं आपको चैप्टर नंबर एट और फ्यू टिप्स अबाउट दिस मैं आपको देना चाहूँगा। ये अभी डिस्कनेक्ट हो जाना है, लेकिन उससे पहले मैं आपको अभी डेढ़ मिनट है हमारे पास। अच्छा, ये आपके पास जो फर्स्ट स्क्रीन आएगी, import setting for Visual Studio Code, अगर आप ये भी इंस्टॉल करना चाहो तो इसकी सेटिंग को यहाँ पे आप प्ले कर सकते हो। Just skip right now, skip कर दो इसको। ये स्टेप्स आपने देख लेने हैं स्टूडेंट्स, फिर आपने बार बार क्यूरीज आएंगी तो आपको परेशानी नहीं होगी, ठीक है। ये देखो स्किप इंपोर्ट, ये आपकी वेलकम स्क्रीन आ गई। This is welcome screen and this is a project. Customize करना है, प्लग इन करना है, लर्न मोर करना है, just you need to create your first project. Ji students, हम रिज्यूम कर रहे हैं, सेम वही स्टेज है। If you want to create your first project, just, uh, click on this link, projects, and, uh, अगर आप ऑलरेडी, ऑलरेडी अगर आप यहाँ पे कोई प्रोजेक्ट बना चुके हैं तो ओपन कर लीजिएगा। वेलकम स्क्रीन सामने आ गई है। If you want to create your first project, because this is the first time, तो ये आपने न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। ये स्टेप बाय स्टेप आप सब लोग देख लो। न्यू प्रोजेक्ट, अच्छा न्यू प्रोजेक्ट का नाम, you can name it. Project का नाम, प्रोजेक्ट का नाम हम रखते हैं O-Level प्रैक्टिस। ये प्रोजेक्ट का नाम हमने रख दिया। किस लोकेशन पे पॉपुलेट होगा, ये फाइल कहाँ बनेगी, प्रोजेक्ट कहाँ बनेगा, ये लोकेशन है। इसको अगर आप चेंज करना चाहिए उस सूरत में आपने चेंज करना है यहाँ से इस बटन पे क्लिक करके। अगर आपके पास स्पेस ना हो, अगर आपके पास स्पेस का कोई इशू नहीं है तो आपने यहीं पे रखो इसको, ठीक है। ये आपका लोकेशन जिस जगह पे प्रोजेक्ट ये वाला नेम O-Level प्रैक्टिस के नाम से एक प्रोजेक्ट बनने लगा है, ठीक है। और ये आपको इसके साथ कनेक्टेड जो इसका वर्जन है Python का, ये बैक एंड पे ये वाला आपको दिखा भी रहा है, ठीक है। यहाँ पे इंटरप्रेटर टाइप भी आपको बता रहा है, ये सारा यहाँ पे आपको प्रॉपर एक स्क्रीन के ऊपर इसका विजुअल आपको शो हो रहा है।
तो ये वो स्टेप्स हैं स्टूडेंट जिस तरह आपने फर्स्ट टाइम आपने एक नया प्रोजेक्ट Python में लॉन्च करना है और नाम देना है स्टूडेंट्स। यहाँ पे अपना नाम दे दो, कोई टेंशन नहीं, अपना अपना नाम चाहे रख दो। या आप जिस कंपनी का प्रोजेक्ट बना रहे हो कंपनी का नाम रख दो, ठीक है, जिसका सॉफ्टवेयर बना रहे हो उसका सॉफ्टवेयर का प्रोजेक्ट का नाम रख दो। तो प्रोजेक्ट नेम इज एनीथिंग। तो मैंने O-Level प्रैक्टिस के नाम से ये एक यहाँ पे प्रोजेक्ट का नाम दे दिया और बाकी ऑप्शंस को आपने करने की कोई ज़रूरत नहीं है। Just you need to go on with create, ये क्रिएट पे क्लिक कर दीजिएगा, ये स्क्रीन आ जाएगी आपकी। ये आपके लिए एनवायरनमेंट, वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहा है, जैसे अब सेंटर ऑफ द स्क्रीन आपको नजर आ रहा है। उम्मीद है यहाँ तक क्लियर है, बिल्कुल क्लियर होगा इंशाल्लाह। जब ये प्रोजेक्ट बन जाएगा स्टूडेंट्स, ये आपको टॉप ऑफ द हायरार्की आपको शो हो रहा है O-Level प्रैक्टिस के नाम से, ठीक है। आपने अब पहली फाइल क्रिएट करनी है हेलो वर्ल्ड डॉट पाई के नाम से, जो कि बुक में कहा गया, तो मैं वो वैसे ही करने लगा हूँ। राइट क्लिक करना है इस पर, क्या करना है students, right click, new, new में फाइल क्रिएट करनी है, स्क्रैच फाइल बनानी है, डिक्शनरी बनानी है, Python पैकेज बनाना है, या एच टी एम एल की फाइल आपने राइट करनी है, एस क्यू एल फाइल बनानी है, स्क्रिप्ट जावा स्क्रिप्ट का लिखना है, जुपिटर लिखना है। आपने यहाँ पे लिखना है Python फाइल, क्लिक कीजिएगा इस पर। यहाँ पे आपने फाइल नेम देना है, मिसाल के तौर पे hello world, this is my first. आमतौर पर प्रोग्रामर्स को कहा जाता है कि हेलो वर्ल्ड के नाम से एक प्रोजेक्ट बना लो। प्रोजेक्ट तो बना लिया, O-Level फाइल बना लो, Python फाइल। और जैसे ही आप ये करेंगे इसको हिट, तो ये आपकी एक एनवायरनमेंट के अंदर हेलो वर्ल्ड के नाम से फाइल आ गई। देख रहे हो सब लोग, ये ऊपर हेलो वर्ल्ड डॉट पाई। इसमें आज हम पहली कमांड आज सीखने लगे हैं। आप कैप्स लॉक को ऑफ रखिएगा students. Print, if you want to print something on screen, print. और ये देखो, ये वो आपका ऑटो डॉक्यूमेंटर है, ऑटो कंप्लीशन है जो आपको बताया गया था। क्या वैसा ही है? देख रहे हो, ये स्क्रीन के ऊपर आ गया, आपको बता भी रहा है एफ फॉर फंक्शन। ये रेड सर्कल में आपको नजर आया एफ फॉर फंक्शन। ये एक कमांड है, एक फंक्शन है, ये Python का फंक्शन है। इसके आर्गुमेंट्स हैं, वैल्यू आपने देनी है, जितनी भी देनी है, कॉमे के साथ दिए जाओ। ये बिल्ट इन फंक्शन है, ये मैंने नहीं बनाया। आप देखोगे इस बुक में, इस चैप्टर में कि फंक्शन आप अपने भी बना सकते हो। ये बना बनाया फंक्शन है, ये इस लैंग्वेज के साथ ही आपको मिल गया था। और ये आपको ये कह रहा है कि जो आपने टाइप करना है, ब्रैकेट लगाओ, लगा दी, दूसरी ब्रैकेट इसने ऑटोमेटिकली खुद ही प्लेस कर दी। If you want to play some message, double quotes में टेक्स्ट देना है। और ये देखो ये ग्रीन कलर का हो गया। पर्पल कलर इज यहाँ पे fix for your commands, brackets part of the command, quotes green colour के, और message which you want to print, hello world, welcome all programmers.
ठीक है, जो भी आपने मैसेज देना है, यू कैन टाइप एनीथिंग। और अगर आप इसको टाइप करने के बाद ये हेलो वर्ल्ड है, या आप यहाँ पे ये मेन्यू है, ठीक है, ये मेन्यू आपका ये लाइंस नज़र आ रही हैं, फोर लाइंस पैरेलल, इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ से भी आप अपने प्रोजेक्ट न्यू बना सकते हैं, पुराने को ओपन कर सकते हैं, रिसेंट प्रोजेक्ट की लिस्ट यहाँ पे देख सकते हैं, प्रोजेक्ट का नाम रीनेम कर सकते हैं, सेव करना हो यहाँ से सेव या कंट्रोल एस प्रेस कर सकते हैं। ये हमें कंट्रोल एस पे आपने फिंगर ऑन रखो, आमतौर पे थोड़ी थोड़ी देर बाद हम कंट्रोल एस कर दिया करते हैं ताकि आपको जो भी नया आपने एडिशन किया इस कोड के अंदर चेंजेस किया वो सेव होनी शुरू हो जाए। ये अपना सेव करने के बाद अगला काम आपने स्टूडेंट्स क्या करना होता है, ये देखो आपने इसी नेम के ऊपर जो लिखा हुआ है राइट क्लिक करना है, यहां से इसको क्लोज भी कर सकते हो, कंट्रोल एफ प्रेस कर दो क्लोज। एक से ज्यादा अगर आपकी पाई फाइल बनी हो, न्यू करके मैं और भी बना सकता हूँ, दूसरी तीसरी अभी बना के दिखाता हूँ। यहाँ पे आपने जाना है और यहाँ पे आपने इसके ऊपर राइट क्लिक करके सेंटर ऑफ द स्क्रीन देखो क्या लिखा हुआ है, रन करना है। If you want to compile and run you can do it. और देखो अभी कोई एरर नहीं है, शिफ्ट कंट्रोल या कंट्रोल शिफ्ट एफ टेन भी प्रेस कर सकते हैं, करते हैं, देखो बॉटम ऑफ द स्क्रीन क्या नजर आएगा, आपका एग्जीक्यूशन विंडो नजर आएगी, रन विंडो नजर आएगी, ये लो। And you can see here process is completed with execution time, and this is a message you can see, hello world, welcome all programmers. ठीक है जी, ये इसने इस प्रोजेक्ट को लॉन्च कर दिया जो कि ये पूरा का पूरा आपका बैकएंड के ऊपर Python चल रही है। Python के अंदर ये वाली फाइल हेलो वर्ल्ड के नाम से पूरी की पूरी एग्जीक्यूट हुई। और अगर आप if you want to make some changes you can do it, like I want to print one more line, print this is O A level classes. अच्छा, अगर आप यहाँ पे ऊपर देखो तो ये आपके पास सिंटेक्स और ये आपको ऑटो कंप्लीशन आपको देता है, ठीक है। और ये आपको इसमें अगर कोई कमांड में मिस्टेक हो जाए, लाइक मैं टी टाइप करना भूल गया, जैसे आप यहाँ पे देखो तो जिगजैग लाइन आपको नजर आ रही है। जिगजैग लाइन के साथ एक आपके पास डाउन एरो के साथ ये फैसिलिटी मौजूद है, वो आपको यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको रेफरेंस वगैरह देने शुरू कर दी है। और ये जिगजैग लाइन ये इंडिकेट करती है कि समथिंग इज रॉन्ग। तो ये आप यहाँ पे इसको जब तक फिक्स नहीं करोगे, मिसाल के तौर पे मैं नहीं करता, मैं सेव करके इसको रन करता हूँ, कंट्रोल एस। और रन करने का एक आसान सा तरीका बताऊं स्टूडेंट्स, ये ऊपर देखो ये प्ले वाला बटन नजर आ रहा है, यहाँ से भी रन कर सकते हो। ज़रूरी नहीं कि आपने राइट क्लिक करके रन या शिफ्ट कंट्रोल F10 करना है, आप यहाँ से भी शॉर्टकट है, यहाँ से भी टूल बटन यूज कर सकते हो। रन करते हैं, ओके, देखते हैं ये हमें एरर यहाँ पे विंडो में क्या मैसेजेस आते हैं, क्या सजेशंस आती हैं। यू कैन सी, ये लो। अच्छा, इस विंडो का साइज ऊपर नीचे करके आप बड़ा छोटा भी कर सकते हो। ये डिवीजन है, एक तरफ आपको हायरार्की दिखा रहा है प्रोजेक्ट की, एक तरफ आपको कोडिंग एनवायरनमेंट दे रहा है, और तीसरी तरफ इस रन विंडो में, ये रन विंडो नजर आ रही है, वो रन विंडो में ये आप इसको देख पा रहे हो कि ये देख पा रहे हो, इसने ट्रेस किया। वो कह रहा है इस फाइल में line number two, line number two देख रहे हो, ये वन है, ये टू है, इसको उसने प्रोमिनेंट कर दिया। वो कह रहा है ये, ये कुछ समझ नहीं आ रही क्या है ये, प्रिन, ठीक है, नेम एरर, एरर भी विद सजेशन। वो कह रहा है प्रिन इज रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहा, is not defined, did you mean suggestion, this is a suggestion, did you mean print. ये आपको मिल गया ना, ये आपको सजेशन मिल गई। अब आप इसको ठीक कर लो, ये लो। अब आपको समझ आनी शुरू हुई है कि किस तरह आपने ये कोड को चेक करना है, सजेशंस आपको मिल जाएंगी, you can do anything like this, ठीक है। अब इसको आप रन करो, सेव करने के बाद कंट्रोल एस कर दिया करो, रन कर दिया करो। अब ये एरर नहीं आएगी, अब आपको आउटपुट आएगा। फिर अगर if you want to make some kind of collection, calculations, calculation perform करनी है, कोट्स में नहीं देना, याद रखना कोट्स में कैलकुलेशन नहीं देना, ठीक है, कोट्स के बगैर देना। हाँ, if you want to give a proper, uh, message with it some kind of calculation, then you can put, uh, quotes and comma between your, uh, expression and your message. Uh, ये, ये देखो, ये अरिथमेटिक ऑपरेशन है, you can see print एक और ऑपरेशन है, पॉइंट्स में भी दे सकते हो, कोई टेंशन नहीं। ये मैंने कुछ कैलकुलेशन आपको करवाई है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन वगैरह। सेव करो, सेव करके रन करो, ये देखो आंसर आ गए, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन। और अगर आप चाह रहे हो कि प्रॉपर यहाँ पे आए कि है क्या, मैसेज देना है, कोट्स में देना, हमेशा याद रखना, कोट्स में डबल कोट लगा दो, डबल कोट के अंदर आप लिखो एडिशन ऑफ नंबर्स कोट्स बंद, और यहाँ पे स्टिल एरर है, ठीक है। याद रखना जब कभी आप कोई टेक्स्ट लिखते हो और कोई एक्सप्रेशन साथ में उसको कॉन्कैटिनेट करते हो, ज्वाइन करते हो, you need to put comma. Comma होता है इसमें कॉन्कैटिनेट करने के लिए। और जैसे ही एरर खत्म हुई वो देखो जिगजैग लाइन भी खत्म हो गई। दोबारा से सुनिएगा, सब्ट्रैक्शन ऑफ नंबर्स, अभी तक एरर है, कोट्स बंद करो, अभी भी एरर है, you need to put something. और character is right character is concatenate, join करने के लिए दोनों को कॉमा दरमियान में लगा देना। रिमेंबर ऑलवेज, ठीक है, ये आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। डिवीजन इज, जो भी आपने मैसेज देना है यहाँ पे दे दो, कोट्स बंद करो, कॉमा लगाओ और एवरीथिंग इज फिक्स। मल्टीप्लिकेशन, ये लो जनाब, सेव करो, रन करो। क्या यहाँ तक सबको समझ आ गई है कैसे हो रहा है काम, कितना आसान है काम? और ये अब मैं आपको यहाँ पे ये प्रोजेक्ट के अंदर ये मैंने आपको यहाँ तक बता दिया, एवरीथिंग इज क्लियर। और यही काम ये Python की विंडो में काम कैसे कर रहे हैं, रन टाइम एनवायरनमेंट में उसका आउटपुट कैसे आएगा। और जहाँ तक विजुअल बेसिक का ताल्लुक है, ये हमारा राइट नाउ टॉपिक, ये हमें ज़रूरत नहीं है इसकी, लेकिन अगर आपको ज़रूरत पड़े तो इसमें भी कुछ इसी तरह का एनवायरनमेंट दिया जाता है। लोकेशन बताई जाती है, सोल्यूशन नेम बताया जाता है, कंसोल एप्लीकेशन आपको बोला था ना, एप्लीकेशन डेवलपमेंट के लिए होता है, विंडोज़ के लिए होता है, तो कंसोल ऐप के लिए आप बना रहे हो और जो कोडिंग आपने करनी है, कोडिंग एनवायरनमेंट कुछ इस तरह का होता है, मॉड्यूल लिखे जाते हैं और इसके अंदर पहला प्रोग्राम, एंट्री प्रोग्राम, मेन, और वहाँ पे प्रिंट वर्ड यूज़ होते हैं। यहाँ पे हम लिखते हैं कंसोल, कंसोल मतलब screen, write line, write line उसमें प्रिंट लिखते हैं, इसमें राइट लाइन लिखते हैं, और अगेन हेलो वर्ल्ड। और आपका प्रोग्राम एकदम से स्क्रीन आएगी, गायब हो जाएगी, उसको रोकने के लिए रीड की का एक यहाँ पे फंक्शन यूज़ करते हैं। कंसोल का एक फंक्शन है रीड की। रीड की का मतलब दो फंक्शन है कंसोल के, एक राइट की, एक रीड की, राइट एंड रीड के लिए, ठीक है। ये हमारा ज़रूरत नहीं है। और इसको जब रन करोगे again you have the same message. हाँ, जावा में जब आप प्रोजेक्ट बनाओगे तो इसमें क्लास होती है, ठीक है, इसमें क्लास नेम के साथ हम जाते हैं, ये पब्लिक क्लास बनती है और इसमें राइट करने के लिए वहाँ पे Python में प्रिंट यूज़ करते हैं, वीबी में console dot write line use करते हैं, यहाँ पे system dot out dot print line use करते हैं। ये जावा का एनवायरनमेंट है और सिंटेक्स वाइज हर एक का अपना अपना होता है, ठीक है। टारगेट सेम है हमारा, क्या आपने एक छोटा सा सॉफ्टवेयर बनाना था हेलो वर्ल्ड का, target is same but environment is different, syntax is different. अब आ जाओ जी अगले पार्ट पे, programming कॉन्सेप्ट समझो।
जब कभी एज ए प्रोग्रामर आप काम करते हो तो आपको कुछ एज ए प्रोग्रामर ये पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए आपको? फाइव बेसिक कंस्ट्रक्ट्स अंडरस्टैंड करना while developing a program. Number one, data use क्या है? डेटा जो है आपने मेमोरी में जो होल्ड करवाना है, स्टोर करवाना है, उसमें कोई कैलकुलेशन परफॉर्म करवानी है, वो वेरिएबल कौन से हैं, अगर कोई कॉन्स्टेंट्स हैं तो वो कौन से हैं। अगर आपके पास डेटा अरे की फॉर्म में, अरे अभी थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, बाकी बता देता हूँ वेरिएबल एंड कांस्टेंट क्या फ़र्क होता है अभी बताता हूँ, ये आप टॉपिक भी आ रहा है। नंबर टू, सीक्वेंस, ऑर्डर जिसे बोलते हैं, पहली लाइन, दूसरी लाइन, तीसरी line, step by step task complete करने के लिए। फिर सिलेक्शन, आम तौर पे जब आप कोई कोडिंग करते हो तो ये चीज़ें आपको फेस करनी पड़ती हैं, सिलेक्शन करनी पड़ती है, इफ वगैरह लगा के, केस का स्ट्रक्चर, इफ का स्ट्रक्चर, पाथ देना पड़ता है, ठीक है, कि पाथ आपने क्या रखना है। लूपिंग, आइट्रेशन जिसे बोलते हैं, रेपिटेशन जहां पर रिक्वायर्ड होती है, आपने स्टेप कुछ लिखे हुए हैं उसको रिपीट करना होता है, वो कैसे, वो बताऊंगा आपको इंशाल्लाह। पांचवा, ऑपरेटर जो यूज होंगे, अरिथमेटिक, अभी थोड़ी देर पहले मैंने इस्तेमाल किए हैं कैलकुलेशन करने के लिए। कुछ लॉजिकल ऑपरेटर्स भी होते हैं, कुछ बुलियन भी होते हैं, ये आपको दिखा भी देता हूँ। ये देखो पूरी कोडिंग में आपको ये ये है अरिथमेटिक, लॉजिकल, बुलियन अभी यूज किए हैं आपके पास ये सारे। पावर के लिए भी होता है कैरेट साइन, अभी करके भी दिखा देता हूँ। फिर एक फंक्शन भी होता है जो कि मॉड मालूम करने के लिए, मॉड मतलब रिमाइंडर, और एक फंक्शन होता है डिवीजन का, ठीक है। फिर कुछ फंक्शन और भी होते हैं कंपैरिजन के लिए, इफ वगैरह के साथ, greater than, less than, equal to, greater than equal to, less than equal to, not equal to. फिर कुछ ऑपरेटर्स भी होते हैं और एंड नॉट वगैरह। ये हैं जी वो ऑपरेटर जो आपको programming में हेल्प करेंगे, ठीक है जी। अब मैं आपको वापस लेके आता हूँ बुक के उस पार्ट पे जहाँ पे हम थे। तो जब आपने ये सारा काम करना है तो इसमें क्या डाटा यूज होगा, किस तरह होगा, like this, if you want to perform some calculation like this. ये देखो, ये कोड आपको नज़र आ रहा होगा और इसमें अगर आपने परफॉर्म करना है समथिंग लाइक दिस कि आपके पास एक वेरिएबल है फर्स्ट, ठीक है, और इसमें एक वैल्यू आपने पुट कर दी 65। एक वेरिएबल ले लेता हूँ सेकंड, मुनासिब सा नाम रखना है, फर्स्ट सेकंड रख दो, ठीक है। तो वेरिएबल जो भी देना है, आइडेंटिफाइड जो भी देना है, उसमें कोशिश करो इसका जो नेम मीनिंगफुल होना चाहिए, और असाइन करनी है वैल्यू वो असाइन कर दो इस तरह, इक्वल टू के बाद जो वैल्यू है असाइन हो जाती है। अच्छा, इस एक इसमें जिगजैग रेड कलर की नज़र आ रही थी, ये आपको थोड़ा सा शेड में नज़र आ रही है। ये इसलिए नज़र आ रही है, वार्निंग है। वार्निंग इसलिए है कि आप यहाँ पे इक्वल टू के बाद और इक्वल टू से पहले स्पेस दे दो, बस। This is a warning. Warning acceptable है, warning is acceptable, but error is you want and you can see and then remove that error, वो मस्ट हो जाता है। ये ऑप्शनल है, अगर आप इक्वल टू और ये जो आपको जिगजैग लाइन नजर आ रही थी रेड में, तो आपको मेक श्योर करना पड़ता है वो उसको आपने हर सूरत में ठीक करना है। Another variable answer meaningful equals to, you want to do what? First variable plus arithmetic operator, second is another variable. और मजे की बात ये है जी आपके लिए एक अच्छी खबर इसमें कि जब आप टाइप करते हो एफ जैसे टाइप करते हो तो ये देखो इसमें आपको यहाँ पे कुछ कॉन्स्टेंट्स नज़र आ रहे हैं, कुछ फंक्शन नज़र आ रहे हैं, कुछ फाइलों के नेम्स नज़र आ रहे हैं। ये देखो ये वेरिएबल है, वी फॉर वेरिएबल, ये पहचान है। और इसमें फ़ायदा ये होता है कि जो ऊपर इस प्रोग्राम के अंदर आपने लिखे होते हैं उसको ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेता है। डिटेक्ट करने के बाद आपके लिए फैसिलिटी दे देता है। बाज़ औक़ात एक बिग प्रोजेक्ट होता है, आपने कुछ वेरिएबल ऊपर यूज़ कर रहे होते हैं, तो उसको अगर आप कहीं प्रोसेसिंग करना चाह रहे हो, कोई कैलकुलेशन करना चाह रहे हो, जैसे आप उसका करेक्टर फर्स्ट प्रेस करते हो कोई भी, तो वो देखो ऑटोमेटिकली आ गया। ये ऑटो कंप्लीशन है, ये फैसिलिटी है, आपको जैसे बताया था आईडीई के अंदर होती है। इस पर डबल क्लिक कर दो, ये फिल कर दिया, प्लस करना है, माइनस करना है, डिवाइड करना है, जो भी करना है तो आप यहाँ पे इसके ऊपर परफॉर्म कर सकते हो। प्लस कर लेते हैं, चलें। और जैसे मैं एस प्रेस करता हूँ, ये देखो, ये देख रहे हो, कुछ इसमें इसके साथ जो स्पेसिफिक कीवर्ड्स हैं वो भी आ रहे हैं। ये कीवर्ड्स हैं ब्लू कलर के, ठीक है, कोई फंक्शन है रेड कलर के, कुछ फाइल्स हैं ये Python के आइकॉन के साथ, और कुछ वेरिएबल हैं we circle के साथ। ये एक फ़ायदा हो रहा है, ठीक है। और ये काम करने के बाद आउटपुट देना है, ठीक है, आउटपुट देना है तो you need a command print. किस क्या देना है जी, आपने इनका आंसर प्रिंट करना है। ये लो, ये वेरिएबल हो गए और ये उसका आंसर आ गया। सेव करो एंड then run.
ये आंसर नीचे आ गया, ये देखो 164। अब 164 है क्या, किन का, कौन कौन से नंबर्स, उनकी एडिशन आप यहाँ पे लिख सकते हो, यहाँ पे आप डाल सकते हो। आंसर से पहले आप यहाँ पे कोट्स डाल दो, result of two number addition, जो भी प्रॉपर मैसेज कोट्स में बंद कर देना, कॉमे के साथ सेपरेट कर देना, देन इट्स ओके, ठीक है। और ये देखो रन करते हैं, ये आपको नीचे बॉटम पे result of two numbers addition is this one. जो भी आप इसमें देना चाहो, टेक्स्ट देना चाहो, जो भी करना चाहो। और अगर आप चाह रहे हो कि दो नंबर्स भी यहाँ पे प्रिंट हो जाएं, फर्स्ट नंबर भी, सेकंड भी, थर्ड भी, और आंसर के साथ, तो यहाँ पे लिख दो बाकायदा कोट्स के अंदर first is, first number is, quotes में बंद करके comma variable first comma again message second is quotes comma variable comma answer is ये लो कॉमा ये लो, ये काम हो गया आपका। अगर आप स्पेस इधर सेट करना चाहो, इसको आप इस तरह भी कर सकते हो, एडजस्ट की जा सकती है यहाँ से। आप इधर इतनी स्पेस नहीं देना चाह रहे, इसको प्रोमिनेंट करना चाह रहे हो, ये देख रहे हो quotes, then concatenate with comma, then another string concatenate with variable, then another string concatenate with variable, then another string या text concatenate with the final variable. Save and then run. देख रहे हो प्रॉपर फ्लोट किया उसने, और जहां पे आपका वेरिएबल यूज हुआ है वहां पे रिप्लेस हो गया, जहां वेरिएबल यूज किया वहां पे रिप्लेस हो गया, जहां वेरिएबल के अंदर आंसर है उसका आंसर रिप्लेस हो गया। ये वैल्यूज जैसे जैसे आप चेंज करोगे ऑटोमेटिकली ये आपके आंसर भी चेंज होता जाएगा, ठीक है। और जैसे ही आप यहाँ पे इसका ऑपरेटर चेंज करते हो आंसर भी चेंज होता जाएगा। ये वो लिस्ट है जिसको यूज़ करते हुए हम ये अपना एक्शन कंप्लीट कर सकते हैं। और कांस्टेंट क्या होता है? कांस्टेंट का मतलब कोई ऐसा आप यहाँ पे लेना चाह रहे हो आइडेंटिटी आइडेंटिफायर जिसकी वैल्यू फिक्स करनी है। जैसे आपने एरिया ऑफ सर्कल निकालना है, एरिया ऑफ सर्कल निकालना है, पाई आर स्क्वायर की आपको पता है फार्मूला होता है। कर लेते हैं एक दफ़ा, ये भी परफॉर्म करके दिखा देता हूँ। रेडियस वेरिएबल ले लिया प्रॉपर, रेडियस इज 2, और यहाँ पे हम पाई ले लेते हैं। पाई की वैल्यू क्या होती है? थ्री पॉइंट वन फोर और यहाँ पे प्रॉपर एक वेरिएबल ले लेते हैं एरिया। फार्मूला क्या है एरिया का? पाई आर स्क्वायर. पाई की value last ten minute students, pi की वैल्यू मल्टीप्लाई बाय आर या रेडियस, ये देखो आ गया खुद ही, again multiply by radius, and you want to print this here. कितना आसानी से यहाँ तक क्लियर है स्टूडेंट्स? लास्ट uh, तकरीबन नाइन मिनट्स हैं, तो इसमें मैं और आपको कुछ, इसमें सीक्वेंस बड़ा मैटर करता है, ठीक है। जो नंबर वन पे स्टेप है वो पहले चलेगा, फिर टू पे अगला एक्शन जो भी किया गया कुछ असाइन किया गया रेडियस में, फिर थर्ड नंबर पे आपने एक वैल्यू कांस्टेंट के तौर पे इंट्रोड्यूस करवा दी, फिर एक फार्मूला लगाया, तो स्टेप बाय स्टेप देख रहे हो ना परफॉर्म हो रहा है। इसको अगर आप स्टेप्स को आगे पीछे कर दोगे गलत हो जाएगा ना फिर। तो sequence is very important. Variable क्या है, कांस्टेंट क्या है, जो कैलकुलेशन के लिए प्रोसेस है वो क्या है, फार्मूला क्या होगा, और उसको किस तरह आउटपुट के साथ दो को आपस में कॉन्कैटिनेट कैसे करना है। This is all about these आपकी, जिसमें ये सारा काम आपके लिए आसान हुए जा रहा है। डाटा वेरिएबल और कांस्टेंट क्या होता है, सीक्वेंस स्टेप्स होते हैं, सिलेक्शन भी अभी आपको करके दिखा देता हूँ। सिलेक्शन का मतलब क्या होता है, बाज़ औक़ात आपने यहाँ पे सिलेक्शन करनी है। अच्छा, ये प्रोजेक्ट में अगर आपको, ये मैं एक ही में किए जा रहा हूँ बार बार हेलो वर्ल्ड में, अगर आपने यहाँ पे नया आपने क्रिएट करनी है फाइल, आपने दोबारा ये हायरार्की में टॉप ऑफ द प्रोजेक्ट पे आओ, राइट क्लिक करो और if you want to perform some selection statement, if का प्रैक्टिस करना चाह रहे हो, ये देखो Python इफ प्रैक्टिस, आपको मैंने ये देखो प्रोजेक्ट ये वाला भी है, प्रोजेक्ट एक ही है, दो फाइलें अलग अलग हैं, एक ही है, डबल क्लिक करो ये सामने आ जाएगी, डबल क्लिक ये करो सामने आ जाएगी, इधर क्लिक करोगे ये सामने आ जाएगा। ये भी तरीका है, दो ये भी दोनों में से कोई कर लो। यहाँ पे आपको करना ये है, ए की वैल्यू, पहला एक वेरिएबल ले लिया A thirty four, B forty five और एक ले लेते हैं ऑपरेटर, एक वेरिएबल, और इसके अंदर आपको नंबर नहीं स्टोर करवाना, आपने यहाँ पे एक टेक्स्ट स्टोर करवाना, ऑपरेटर स्टोर करवाना है। जब कभी टेक्स्ट या ऑपरेटर हो तो कोट्स में देते हैं, लाइक प्लस दे देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। वार्निंग मैंने बोला था, इसको खत्म करने का ये तरीका होता है। अब यहाँ पे अगर आप चाहो इफ लगा सकते हो, if, if what bracket operator variable is equal to, equal to comparison होता है, एक असाइन होता है। कंपैरिजन के लिए डबल इक्वल टू लगाना है।
और यहाँ पे आपने जो वैल्यू देनी है चेक करने के लिए वो दे दी। देन देन के लिए यहाँ पे कॉलन होता है, वर्ड नहीं होता, देन होता है, ठीक है। ये देने के बाद आपने स्टोर करवा दिया, प्रिंट करवा दिया, क्या आंसर इज, कोट्स में दे दिया आंसर, क्या आंसर क्या, ए प्लस बी, यहाँ पे डायरेक्ट भी कर सकते हो ए प्लस बी। अच्छा एल्स, एल्स यहाँ पे दे दो, एल्स आप यहाँ पे दे दो, else then what you want to print, answer is, जो भी देना है ए माइनस बी करवा लेता हूं। याद रखना ए प्लस बी होगा, इसका मतलब, इसका मतलब स्टूडेंट्स क्या हुआ, ए प्लस बी होगा। वो क्यों होगा A plus B, A plus B क्यों होगा, ए प्लस बी इसलिए होगा, अच्छा ये कोट्स डालना है, कोमा डाल देना। अच्छा ए, ए प्लस बी क्यों होगा, क्योंकि ऑपरेटर की वैल्यू मैच कर रही है कंडीशन के साथ। और यहां पे अगर मैं इसके अलावा कुछ कर दूं तो ये फिर सब्ट्रैक्शन की तरफ चला जाएगा। ये कंडीशन ट्रू होने पे ये होगा और फॉल्स होने पे ये होगा, else part. Let's see, control S run, ये देखो ये इन दोनों का, सॉरी मैंने इसको कंपाइल एंड रन, आ गया आंसर 79। इसका मतलब अगर ये वैल्यू मैं माइनस कर दूं या कुछ भी नहीं दूं, कुछ भी नहीं दूं तो ये मैच करने जा रहा है, चेक कर रहा है, कंडीशन को चेक कर रहा है, क्या कंडीशन के मुताबिक प्लस है इसमें, तो यहां तो है ही कुछ नहीं, तो ये एल्स में चला जाएगा और डू दिस एक्शन। ये देखो ये माइनस इलेवन आ गया। इसका मतलब यहां पे अगर वो करेक्टर को मैच करेगा और उसके मुताबिक आपका एक्शन परफॉर्म कर देगा, लाइक दिस। ये इनको चेंज कर लो, जो भी आपने नई वैल्यू देनी है वो दे सकते हो, कुछ भी दे सकते हो, ये आपको कैलकुलेट करके आंसर दे देगा। सेव कर लेना, रन कर देना और उसके मुताबिक आंसर आ जाएगा। यहाँ पे आपको मैंने आज इफ का भी बता दिया। और एक आखिरी जो हमारा, आ, आज जाने से पहले आखिरी काम जो मैं आपको करवा के आज ऑफ कर रहा हूँ, इंशाल्लाह मंडे को कंटिन्यू करेंगे इसको। और वो क्या है कि वेरिएबल हो कांस्टेंट हो, दोनों में फ़र्क क्या है वो मैंने आपको बता दिया। जिस तरह ये पाई की वैल्यू, ठीक है, मीनिंगफुल नेम आप इसको दे सकते हो यहाँ से, ये मीनिंगफुल कैपिटल में लिख दिया जाता है आमतौर पे, या मीनिंगफुल नेम दे दिया जाता है कांस्टेंट पाई के साथ।
और ये देखो, ये मैंने आपको करवा दिया। Python में आपको कोडिंग कैसे की गई वो मैंने बता दिया, ठीक है। डेटा टाइप्स क्या होती हैं इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा मंडे को। ये डेटा टाइप्स हैं इसकी, इसके बारे में आपको क्लियर करूंगा मंडे को, ठीक है। और अगर आपने समथिंग इनपुट करना है, प्राउंट करना है, स्क्रीन पे शो करना है, तो ये आपको इस तरह लिखना पड़ता है। ये भी आपको करवाऊंगा मंडे को। आज के लिए इतना ही प्रैक्टिस करो, ठीक है। तो मंडे को मैं आपको इंशाल्लाह अगला सेगमेंट जो है उसका इंशाल्लाह डिटेल बता दूंगा। programming बिल्कुल सिंपल सी, आसान सी है, इंशाल्लाह मुश्किल नहीं होगी। This is all about today's lecture. इंशाल्लाह होप करता हूँ कि आप लोगों को सबको समझ आ गई होगी आज तक जितना भी मैंने अभी आपको करवाया। Hafsa, Hamza, Qasim, Farzan, everything is okay, यहाँ तक समझ आ गई है? ये मैं इंशाल्लाह आप शेयर भी कर लूँगा ताकि किसी को समझ नहीं भी आई, इंस्टॉलेशन से लेके एग्जीक्यूशन ऑफ या making of some projects. Clear? Good, very good. अच्छा, मैं मंडे को जब आपसे साथ इंशाल्लाह मिलूंगा तो मैं आपको इसकी अगली डिटेल आपसे शेयर करूंगा कि ये देखो हो क्या रहा है। हो ये रहा है कि ये वैल्यू हमेशा यहाँ पे आपकी जो टाइप की होगी उसके मुताबिक रिस्पॉन्ड करेगा। क्या ये वैल्यू हम प्रोग्राम जब रन करें तब आपसे ले ले, इनपुट ले आपसे, गेट करे आपसे, वो मैं बताऊंगा। वैसे तो इसका अगला सेगमेंट यहाँ पे पड़ा हुआ है, आप खुद भी अटेम्प्ट करके देख सकते हो हमजा, ये वाला, ये आप अगला हिस्सा यहाँ से भी देख सकते हो, ठीक है। इसको एक दफ़ा पढ़ लेना, मंडे को जब आओ तो ये इंशाल्लाह मैं आपको जल्दी जल्दी से ये सारी चीज़ें करवा दूंगा, मुश्किल नहीं है, ठीक है। ये सारा सीक्वेंस क्या होता है, सिलेक्शन क्या होता है, आइट्रेशन अभी आपको नहीं पता, काउंटिंग का नहीं पता, स्ट्रिंग हैंडलिंग का नहीं पता, ऑपरेटर थोड़ा सा मैंने यूज़ करना सिखा दिया आपको, सीक्वेंस क्या होता है, जिस तरह ये छोटे छोटे प्रोग्राम आपके बने हुए हैं, यहाँ पे भी Python की कोडिंग भी करेगा और भी आपको इफ स्टेटमेंट का भी बताएगा, ये सारी चीज़ें, ठीक है। Python में लिखने का तरीका ये होता है, ये सूडो कोड होता है, ये Python है, ये वीबी है, ये जावा है। हर एक का अपना अपना सिंटेक्स होता है, लेकिन कोई इतना मुश्किल नहीं है। ये इफ एल्स की तरतीब है। सिंपल कैलकुलेटर बनाना है, प्लस होगा तो दो नंबर्स को ऐड कर दे, माइनस होगा तो दो नंबर को सब्ट्रैक्ट कर दे, स्टार होगा तो दो नंबर को मल्टीप्लाई कर दे, स्लैश होगा तो दोनों को डिवाइड कर दे। ये गलत इसने लिखा, ये स्लैश है यहाँ पे, ठीक है, वगैरह वगैरह। फिर आइट्रेशन आपको इंशाल्लाह सिखाऊंगा, फॉर का लूप समझा दूंगा, ठीक है। यहाँ तक आप कर लो जितना मैंने आज करवाया, इंशाल्लाह यहीं से कंटिन्यू करेंगे मंडे को। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज़, अल्लाह।